नमस्कार दोस्तों, आज की इस video me हम ये जानेंगे कि त्वचा और बालों के लिए आप बेसन का किस तरह से उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, बेसन का आटा परंपरागत रूप से सौंदर्य और स्वास्थ्य लाभ के लिए बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है और यह मुख्य रूप से त्वचा को साफ और मृत कोशिकाओं को निकालने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसे हेयर पैक के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो सबसे पहला जो है कि बेसन का फ़ायदा ये है कि ये सन टैन हटाने में उपयोगी है। तो दोस्तों, आप इसे कैसे बनाएंगे और इस्तेमाल कैसे करेंगे? चार चम्मच बेसन, एक चम्मच नींबू, एक चम्मच दही और एक चुटकी हल्दी को मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और इसे अपने चेहरे और गर्दन पर लगाएं। इसे सूखने के बाद ठंडे पानी से धो लें और यह आपकी त्वचा को चिकना और उज्जवल बनाता है। अच्छे परिणाम के लिए प्रतिदिन इस प्रक्रिया को दोहराएं। साथ ही साथ बेसन का पैक जो है ये स्किन लाइटनिंग के लिए भी होता है। बेसन और नींबू का साथ में प्रयोग त्वचा की चमक के लिए एक बहुत ही लोकप्रिय घरेलू उपाय है। इसे बनाने और इस्तेमाल करने के तरीके की बात करें तो एक चिकना पेस्ट बनाने के लिए चार चम्मच बेसन, एक चम्मच नींबू और एक चम्मच कच्चे दूध को मिलाएं और अब इसे अपने चेहरे पर लगाएं और धीरे-धीरे स्क्रब करें। इसे सूखने के बाद ठंडे पानी से इसे धो लें। साथ ही साथ दोस्तों, बेसन का जो फेस पैक होता है ये तेलीय त्वचा में सुधार लाता है। यदि आपकी त्वचा तेलीय और चिकनी है तो तुरंत परिणाम देखने के लिए इस फेस पैक का आप उपयोग कर सकते हैं। इसे बनाने और इस्तेमाल करने के तरीके की बात करें तो दही या कच्चे दूध के साथ बेसन के आटे को मिलाएं और इसे अपने चेहरे पर लगाएं। इसे बीस मिनट के बाद धो लें और यह पैक आपके चेहरे से गंदगी और मेकअप को भी निकालता है। साथ ही साथ दोस्तों, बेसन के जो गुण होते हैं ये पिंपल से लड़ने के लिए उपयोगी होते हैं। स्वाभाविक रूप से पिंपल से लड़ने के लिए पिंपल्स को दूर करने वाला बेसन फेस मास्क बनाएं। इसे बनाने और इस्तेमाल करने के तरीके की बात करें तो एक पेस्ट बनाने के लिए दो चम्मच बेसन का आटा, दो चम्मच चंदन, एक चम्मच दूध और एक चुटकी हल्दी पाउडर मिलाएं और यह सब चेहरे पर लगाएं और सूखने के बाद ठंडे पानी से इसे धो लें। साथ ही साथ दोस्तों, बेसन हल्दी जो है ये काली गर्दन को भी साफ़ कर सकता है। कई महिलाएं अपनी बाहों और गर्दन को साफ़ करने पर ध्यान नहीं देती है। इसे बनाने और इस्तेमाल करने के तरीके की बात करें तो बेसन, दही, नींबू के रस और एक चुटकी हल्दी पाउडर को मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और इसे अपने चेहरे पर लगाएं और बीस मिनट के बाद ठंडे पानी से धो लें और इस प्रक्रिया को हफ्ते में तीन बार दोहराएं। इस पैक का उपयोग करने के बाद तिल के तेल के साथ अपनी बाहों और गर्दन की मालिश करें। साथ ही साथ दोस्तों, बेसन के लाभ गोरापन लाने में भी सहायक होते हैं। इसे बनाने और इस्तेमाल करने के तरीके की बात करें तो चार चम्मच बेसन का आटा, एक चम्मच पीसे हुए संतरे के छिलके और आधा चम्मच मलाई को मिलाएं और इस पेस्ट को चेहरे और गर्दन के ऊपर लगाएं और पंद्रह मिनट के बाद ठंडे पानी से इसे धो लें। और यह पैक आपको तत्काल गोरापन देता है और यह त्वचा को चिकनी और नरम भी बनाता है। साथ ही साथ दोस्तों, बेसन का आटा घरेलू बॉडी स्क्रब के लिए भी उपयोगी है। बेसन का आटा त्वचा के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसे बनाने और इस्तेमाल करने के तरीके की बात करें तो घरेलू बॉडी स्क्रब बनाने के लिए तीन चम्मच बेसन, एक चम्मच पीसी हुई जई और दो चम्मच मकई के आटे को थोड़े से कच्चे दूध के साथ मिलाएं और अपने शरीर पर इस मिश्रण को लगाएं और धीरे से स्क्रब करें। यह एक बहुत ही अच्छा बॉडी स्क्रब होता है जो कि मृत कोशिकाओं, अधिक सेबम और गंदगी को काफ़ी प्रभावी ढंग से निकालता है और यह आपको स्वच्छ और चिकनी त्वचा देता है। साथ ही साथ बेसन का उपयोग आप अवांछित बाल हटाने के लिए भी कर सकते हैं। बेसन का उपयोग चेहरे के अवांछित बालों को हटाने के लिए किया जा सकता है। इसे बनाने की बात करें तो बेसन के साथ मेथी पाउडर मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और इसे अपने चेहरे के बालों पर लगाएं और सूख जाने के बाद धो लें। आप बेसन, नींबू के रस, मलाई और चंदन पाउडर को मिक्स करके फेस पैक तैयार कर सकते हैं और इसे अनचाहे बालों वाले क्षेत्र पर लगाएं और सूख जाने के बाद इसे धो लें। साथ ही साथ बेसन के उपाय लंबे और मजबूत बालों में भी लाभदायक होते हैं। क्या आप जानते हैं कि बेसन को स्वस्थ और चमकदार बालों को बनाए रखने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? एक अंडा, दो चम्मच बेसन, एक चम्मच दही और आधा चम्मच नींबू के रस को मिलाकर हेयर पैक तैयार करें और इसे अच्छी तरह मिलाएं और बालों पर लगाएं। इसे सूखने के बाद ठंडे पानी से धो लें और इसके अलावा लंबे और मजबूत बालों के लिए इस सरल घरेलू उपाय का उपयोग करें। बेसन का आटा, बादाम पाउडर, दही और एक चम्मच जैतून के तेल को मिलाकर एक हेयर पैक तैयार करें और यदि आपके बाल सूखे और डैमेज्ड हैं तो इस पैक में एक से दो कैप्सूल विटामिन ई के भी आप मिला सकते हैं और इसे बालों पर लगाएं और सूख जाने के बाद ठंडे पानी के साथ धो लें और इसे सप्ताह में दो बार ज़रूर दोहराएं। तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.